हेलो प्यारे बच्चों, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं worksheet number 71। Worksheet number 71 Hindi का Worksheet है और आज हम हिंदी के Worksheet में पढ़ने जा रहे हैं कहानी जॉर्ज पंचम की नाक, जो लिया गया है कृतिका भाग दो से। ये Worksheet है क्लास टेंथ का और Worksheet है तेईस December 2020 का। प्यारे बच्चों, जो भी Worksheet आपको दिया जाता है आप इसे अवश्य सॉल्व करें, क्योंकि इन Worksheet से बहुत सारे प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। बच्चों, जॉर्ज पंचम की नाक कहानी लिखा गया है कमलेश्वर जी के द्वारा। अगर आप जॉर्ज पंचम की नाक कहानी का वीडियो देखना चाहते हैं तो आई बटन पर क्लिक करें, आपको Tayari Online पे इस कहानी का वीडियो मिल जाएगा, जिससे आप अच्छे से समझ पाएंगे। पिछले Worksheet में हमने पढ़ा कि जॉर्ज पंचम की नाक चोरी हो गई और जितने भी सभासद थे सभी परेशान थे कि जॉर्ज पंचम की नाक अब लगेगी कैसे, क्योंकि भारत में इंग्लैंड की महारानी आने वाली थी और अगर वह जॉर्ज पंचम की मूर्ति पर उनकी नाक नहीं देखेंगी तो यह भारत के लिए अपमानजनक बात होगी। तो चलिए देखते हैं आज आगे कहानी में और क्या है। आखिर मूर्तिकार को फिर बुलाया गया। उसने मसला हल कर दिया। वह बोला, पत्थर की किस्म का ठीक पता नहीं चला तो परेशान मत होइए, मैं हिंदुस्तान के हर पहाड़ पर जाऊंगा और ऐसा ही पत्थर खोज कर लाऊंगा। अब देखिए, जो मूर्तिकार था उसे दोबारा बुलाया गया क्योंकि मसला हल तो हुआ नहीं था। लेकिन मूर्तिकार ने आते ही कहा कि वह इस मसले को हल कर देगा, किसी को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। अब वह मसले को कैसे हल करेगा? तो वह हिंदुस्तान के हर पहाड़ पर जाएगा और ऐसा ही पत्थर खोज कर लाएगा जैसे पत्थर से जॉर्ज पंचम की मूर्ति बनी हुई थी। कमेटी के सदस्यों की जान में जान आई। सभापति ने चलते चलते गर्व से कहा, ऐसी क्या चीज़ है जो हिंदुस्तान में नहीं मिलती? बच्चों, कुछ शब्द जो हैं वह मिसप्रिंट हैं, तो आप अपनी बुक की मदद ले सकते हैं। यहाँ पे हर चीज़ इस देश के गर्भ में छिपी है।
ज़रूरत खोज करने की है। खोज करने के लिए मेहनत करनी होगी। इस मेहनत का फल हमें मिलेगा, आने वाला जमाना खुशहाल होगा। अब देखिए मूर्तिकार की बातों को सुनकर के सभापति जो हैं वो बहुत ही खुश हुए और उन्होंने खुशी में कहा कि हिंदुस्तान में ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो नहीं मिलेगी, बस इसे खोजने की आवश्यकता है। अगर लोग मेहनत करेंगे तो आने वाले दिनों में भारत में सिर्फ खुशहाली ही होगा। ऐसा कहते कहते सभापति चले गए। यह छोटा सा भाषण फौरन अखबार में छप गया। फौरन शब्द का अर्थ होता है बच्चों जल्दी ही, तुरंत ही यह भाषण अखबार में छप गया। मूर्तिकार हिंदुस्तान के पहाड़ी प्रदेशों और पत्थरों की खानों के दौरे पर निकल पड़ा। कुछ दिन बाद वह हताश लौटा। उसके चेहरे पर लानत बरस रही थी। उसने सिर लटकाकर खबर दी, हिंदुस्तान का चप्पा चप्पा खोज डाला, पर इस किस्म का पत्थर कहीं नहीं मिला। यह पत्थर विदेशी है। अब देखिए मूर्तिकार बेचारा हिंदुस्तान के सभी पहाड़ों को और उसके पत्थरों को खोज निकाला, लेकिन उस पत्थर का पता नहीं चला जिससे जॉर्ज पंचम की मूर्ति बनी थी। लास्ट में मूर्तिकार थक हार करके सभापति से कहता है कि यह मूर्ति जो है वह विदेशी पत्थर से बना हुआ है, अब हम कैसे उसकी नाक लगाएंगे। सभी परेशान। अब आगे देखिए, सभापति ने तैस में आकर कहा, लानत है आपकी अक्ल पर, दिल दिमाग तौर तरीके रहन सहन सभी। जब हिंदुस्तान में बाल डांस तक मिल जाता है तो पत्थर क्यों नहीं मिल सकता। अब यहाँ देखिए, जो सभापति हैं वह मूर्तिकार पर तैस में आना यानी गुस्से में आना, गुस्से में आकर के वह मूर्तिकार से कहते हैं कि मुझे तुम पर लानत है, तुम्हारी बुद्धि पे लानत है। हमने सारी विदेशी चीज़ों को अपना लिया, उनके तौर तरीके को अपना लिया, रहन सहन को अपना लिया, दिलो दिमाग को अपना लिया, और कहते हैं कि जब हिंदुस्तान में बाल डांस तक मिल जाता है तो पत्थर क्या चीज़ है। मूर्तिकार चुप खड़ा था। सहसा उसकी आंखों में चमक आ गई। उसने कहा, एक बात मैं कहना चाहूँगा, लेकिन इस शर्त पर कि यह बात अखबार वालों तक न पहुँचे। अब देखिए, मूर्तिकार चुपचाप सभापति की बातें सुन रहा था, उसकी डांट फटकार सुन रहा था, लेकिन अचानक उसके दिमाग में एक बात आई, एक उसकी आंखों में एक चमक सी आ गई। उसने सभापति से कहा कि मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूँ, लेकिन एक शर्त पर कि आप ये जो बात है अखबार तक पहुँचने नहीं देंगे। सभापति की आंखों में भी चमक आई। चपरासी को हुक्म हुआ कि कमरे के सब दरवाजे बंद कर दिए गए।
तब मूर्तिकार ने कहा, देश में अपने नेताओं की मूर्तियां भी हैं, अगर इजाज़त हो और आप लोग ठीक समझें तो जिसकी नाक इस लाट पर ठीक बैठे उसे उतार लाया जाए। यह किसने कहा? मूर्तिकार ने कहा। सबने सबकी तरफ देखा। सबकी आंखों में एक क्षण को बदहवासी के बाद खुशी तैरने लगी। उस सभा में बैठे हुए सभी लोग एक दूसरे की तरफ देखने लगे। अब सबकी आंखों में जो कुछ देर पहले बदहवासी थी, यानी दुख घिरा हुआ था, अब खुशी तैरने लगा। सभापति ने धीमे से कहा, लेकिन बड़ी होशियारी से ऐसा करोगे तो, लेकिन बड़ी ही होशियारी से करना होगा, इसका पता किसी को नहीं चलना चाहिए। और मूर्तिकार फिर देश दौरे पर निकल पड़ा। जॉर्ज पंचम की खोई हुई नाक का नाप उसके पास था। दिल्ली से वह बम्बई पहुंचा। दादा भाई नौरोजी, गोखले, तिलक, शिवाजी, जहांगीर सबकी नाकें उसने टटोली, नापी और गुजरात की ओर भागा। गांधी जी, सरदार पटेल, विट्ठल भाई पटेल, महादेव देसाई की मूर्ति को परखा और फिर वो वहाँ से बंगाल की ओर गुरुदेव रविंद्रनाथ, सुभाष चंद्र बोस, राजा राम मोहन राय आदि को भी देखा। नाप जोख की और बिहार की तरफ चला। बिहार होता हुआ वह उत्तर प्रदेश की ओर आया। वहाँ उसने चंद्रशेखर आज़ाद, बिस्मिल्लाह खां, मोतीलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय की लाटों के पास गया, यानी उन सब की मूर्तियों के पास गया और उनकी नाकों को देखा। घबराहट में मद्रास भी पहुंचा, सत्य मूर्ति को भी देखा और मैसूर लाला लाजपत राय और भगत सिंह की लाटों से भी केरल आदि सभी प्रदेशों का दौरा करता हुआ पंजाब पहुंचा। आखिर दिल्ली पहुंचा और उसने अपनी मुश्किल बयान की। पूरे हिंदुस्तान की परिक्रमा कराया, सब मूर्तियां देख आया, सबकी नाकों का नाप लिया, पर जॉर्ज पंचम की इस नाक से सब बड़ी निकली। अब देखिए, बेचारा मूर्तिकार पूरा भारत भ्रमण कर लिया। दिल्ली गया, दिल्ली में उसने दादा भाई नौरोजी की नाक को देखा, गोखले, शिवाजी। उसके बाद गुजरात गया, वहाँ गांधी जी की नाक को देखा, विट्ठल भाई पटेल को देखा। उसके बाद वह केरल गया, पश्चिम बंगाल गया, लेकिन किसी की नाक भी जॉर्ज पंचम के नाक की जैसी नहीं थी। सभी की नाक जॉर्ज पंचम की नाक से बड़ी निकली। अब बेचारा मूर्तिकार भी परेशान, क्योंकि उसे किसी की नाक ही नहीं मिली। तो बच्चों, ये थी आज की कहानी।
अब देखते हैं इस कहानी से संबंधित प्रश्नों को। पहला प्रश्न हमारा है, मूर्तिकार हिंदुस्तान के पहाड़ी प्रदेशों के दौरे पर क्यों गया और हताश क्यों लौट आया? तो बच्चों, मूर्तिकार पहाड़ी प्रदेशों के दौरे पर उस पत्थर का पता लगाने गया था जिस पत्थर से जॉर्ज पंचम की मूर्ति बनी हुई थी। और वह हताश क्यों लौटा? वह हताश इसलिए लौटा था क्योंकि भारत के किसी भी पत्थर से जॉर्ज पंचम की मूर्ति नहीं बनाई गई थी। तो बच्चों, प्रश्न संख्या एक का उत्तर आप यहाँ से लिखेंगे। यहाँ देखिए, मूर्तिकार हिंदुस्तान के पहाड़ी प्रदेशों और पत्थरों की खानों के दौरे पर निकल पड़ा। कुछ दिन बाद वह हताश लौटा। उसके चेहरे पर लानत बरस रही थी। उसने सिर लटकाकर खबर दी कि हिंदुस्तान का चप्पा चप्पा खोज डाला, पर इस किस्म का पत्थर कहीं नहीं मिला। यह है बच्चों प्रश्न संख्या एक का उत्तर। आप यहाँ से प्रश्न संख्या एक का उत्तर लिख सकते हैं। दूसरा प्रश्न हमारा है, मूर्तिकार ने गुप्त रूप से क्या सुझाव दिया? बच्चों, मूर्तिकार ने गुप्त रूप से यह सुझाव दिया कि हम ऐसा कर सकते हैं कि हमारे देश में जितनी भी मूर्तियां हैं उसमें से किसी एक मूर्ति की नाक जॉर्ज पंचम की नाक की जगह लगा दी जाएगी, लेकिन यह खबर अखबारों तक नहीं पहुंचनी चाहिए। तो देखिए बच्चों, प्रश्न संख्या दो का उत्तर आप यहाँ से लिखेंगे। मूर्तिकार ने कहा, देश में अपने नेताओं की मूर्तियां भी हैं, अगर इजाज़त हो तो आप लोग ठीक समझें तो जिसकी नाक इस लाट में आएगी, मेरा मतलब है तो उस लाट पर ठीक बैठे उसे उतार लाएं। तो ये हो गया आपके प्रश्न संख्या दो का उत्तर। अब उसने तो यही सुझाव दिया था कि भारत में भी बहुत सारी मूर्तियां हैं हमारे देश के नेताओं की, अगर उसमें से किसी भी नेता की नाक जॉर्ज पंचम की नाक से मिलती है तो उसका नाक उतार करके जॉर्ज पंचम की नाक में लगा दी जाएगी। तो यहाँ से आप प्रश्न संख्या दो का उत्तर लिख सकते हैं। तीसरा प्रश्न हमारा है, जॉर्ज पंचम की नाक लगाने को लेकर जो चिंता सरकारी तंत्र में दिखाई देती है वह तंत्र की किस मानसिकता को दर्शाती है? तो देखिए बच्चों, प्रश्न संख्या तीन का उत्तर इस प्रकार लिखेंगे आप। सरकारी तंत्र में जॉर्ज पंचम की नाक लगाने को लेकर जो चिंता और बदहवासी दिखाई देती है उससे उनकी गुलाम मानसिकता का बोध होता है। इससे पता चलता है कि वे आज़ाद होकर भी अंग्रेजों के गुलाम हैं। उन्हें अपने इस अतिथि की नाक बहुत मूल्यवान प्रतीत होती है।
जिसने भारत को गुलाम बनाया और अपमानित किया। चौथा प्रश्न हमारा है, जॉर्ज पंचम की लाट पर किसी भी भारतीय नेता की मूर्ति की नाक फिट न होने की बात से लेखक किस ओर संकेत करना चाहते हैं? तो बच्चों, लेखक यहाँ हमारे आत्मसम्मान की ओर संकेत करता है। कहाँ संकेत करता है? आत्मसम्मान की ओर संकेत करता है। अगला प्रश्न हमारा है, मूर्तिकार ने हिंदुस्तान की परिक्रमा कहाँ कहाँ से गुजर कर की और किन किन नेताओं की मूर्तियों की लाटें देखी? इन राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों का नाम लिखकर उसके सामने उनसे जुड़ी नेताओं के नाम लिखिए। तो बच्चों देखिए, इसका उत्तर आप यहाँ से लिख सकते हैं। दिल्ली से मुंबई पहुंचा, दादा भाई नौरोजी, गोखले, तिलक, शिवाजी, इन सब की नाकें देखी। उसके बाद वह गुजरात में गांधी जी, सरदार पटेल, विट्ठल भाई पटेल, महादेव देसाई। उसके बाद वह बंगाल में रविन्द्रनाथ टैगोर, सुभाष चंद्र बोस, राजा राम मोहन राय की नाक देखी। उसके बाद वह गया बिहार। बिहार और उत्तर प्रदेश में उसने चंद्रशेखर आज़ाद, बिस्मिल्लाह खां, मोतीलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय की लाटों की नाक देखी। उसके बाद वह कहाँ पहुँचा? उसके बाद वह पहुँचा मैसूर। उसके बाद उसने भगत सिंह की नाक देखी। तो बच्चों, आप प्रश्न संख्या पाँच का उत्तर यहाँ से यहाँ तक यहाँ दिया हुआ है कि वह कहाँ कहाँ गया, यहाँ से आप प्रश्न संख्या पाँच का उत्तर लिख सकते हैं। तो बच्चों, ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। अगर आप जॉर्ज पंचम की नाक वीडियो को देखना चाहते हैं तो आई बटन पर क्लिक करें, आपको Tayari Online में जॉर्ज पंचम की नाक पर बने हुए वीडियो मिल जाएंगे, जिससे इस कहानी को समझने में आपको आसानी होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो मिलते हैं अगले Worksheet में। आप सबका धन्यवाद।